हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप हैप्पी कार्ड, जैस जिस कार्ड से आप हरियाणा रोडवेज की बसों में फ्री में यात्रा कर सकते हैं, किस प्रकार खुद स्वयं अपने मोबाइल से या अपने लैपटॉप से घर बैठे बना सकते हैं। इसके लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वैसे आप ई बुकिंग हरियाणा रोडवेज की साइट पर जाकर भी इसे बना सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अप्लाई हैप्पी कार्ड पर क्लिक करना है और कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पर फैमिली आईडी नंबर डालना है और जो कैप्चरा लिखा है वो नीचे डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है और एक ओटीपी आपकी फैमिली आईडी के नंबर पर चला जाएगा। उसके बाद उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है जहाँ पर यह कॉलम खुलकर आया है। और जैसे ही आप ओटीपी यहाँ पर डाल लेंगे तो आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है और यह वेरीफाई हो जाएगा और इस प्रकार से एक लिस्ट निकल कर आ जाएगी आपकी फैमिली की। यदि आप एलिजिबल हैं तो यहाँ पर एलिजिबल लिखा आएगा और आपको अपना डिपो सेलेक्ट करना है। और उसके बाद दोबारा जिसका आपको कार्ड बनाना है उसका फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर डालना है, जो फ़ोन नंबर उसका फैमिली आईडी में है या आधार कार्ड से लिंक है, कोई भी नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना वह नंबर डालना है। मैं आपको बता दूं कि हैप्पी कार्ड हरियाणा में बनाए जा रहे हैं और उन परिवारों के बनाए जा रहे हैं जिनके परिवारों की वार्षिक आय फैमिली आईडी में एक लाख रुपए से कम है। यदि आपकी फैमिली आईडी में इनकम एक लाख रुपए से अधिक है तब आपको यह सुविधा नहीं मिलेगी। हैप्पी कार्ड में आपका परिवार फ्री में हरियाणा रोडवेज की बसों में एक हज़ार किलोमीटर तक का एक साल में सफ़र कर सकता है। तो यह जो स्कीम है उनके लिए है जिनकी पर फैमिली इनकम एक लाख से कम है और उनके लिए पर कार्ड जो है वो फीस भी पचास रुपये है जो आपको हरियाणा रोडवेज में ही जमा करवानी है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना नंबर डालना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। एक ओटीपी आपके फ़ोन पर जाएगा और आपको जैसे ही ओटीपी जाए उस ओटीपी को यहाँ पर सबमिट करके वेरीफाई कर देना है। जब आप इस पर ओटीपी को वेरीफाई कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है और जब आप अपना आधार नंबर यहाँ पर डाल दें उसके बाद नीचे लिखा है जो कैप्चरा, उस कैप्चरे को एंटर कैप्चरा कोड में डाल देना है और जैसे ही आप कैप्चरा कोड डालेंगे सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है।
इस बार ओटीपी आपके उस मोबाइल नंबर पर जाएगा जो मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक होगा, क्योंकि आधार कार्ड से हमने उस ओटीपी को भेजा है। और जब वह ओटीपी आपके फ़ोन पर चला जाए, उसे एंटर ओटीपी में डालना है और ओटीपी में डालने के बाद उसे वेरीफाई कर देना है। और जब आप उसे ओटीपी डाल देंगे, वेरीफाई कर देंगे, तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आप देखिए कि दोनों जगह पर ग्रीन ऑप्शन आ चुके हैं। आपको अप्लाई पर क्लिक करना है और इस प्रकार से हमने आपको यहाँ पर एक कार्ड अप्लाई करके दिखा दिया है। तो इस प्रकार आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। उसका प्रिंट लेकर आपको अपने पास रख लेना है और जब पंद्रह दिन इस प्रोसेस को हो जाएं तो पंद्रह दिन के बाद आपको अपने संबंधित डिपो जहां पर आपने इस कार्ड को अप्लाई किया था, पंद्रह दिन के बाद आप वहां से पचास रुपये पर कार्ड के हिसाब से इसे रिसीव कर सकते हैं। सिर्फ दो तीन मिनट का प्रोसेस है जिसके द्वारा आप अपने मोबाइल से भी इस प्रोसेस को कर सकते हैं। आपको किसी सेंटर पर या सीएससी सेंटर पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे इस कार्ड को बना सकते हैं और हरियाणा सरकार की इन योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिएगा। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, हरियाणा सरकार की योजना है और उन परिवारों के लिए है जिनकी इनकम एक लाख रुपए से कम है। वीडियो अच्छी लगे शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय श्री राम।